किसान वीरों, इस समय गेहूं की फसल में माहू या तेला काफ़ी देखने को मिल रहा है। इसके अलावा कहीं कहीं सुंडी के द्वारा गेहूं के पत्ते भी खाए हुए देखने को मिल रहे हैं। तो इन सब की रोकथाम के लिए गेहूं की फसल में syngenta Company का alika का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये गेहूं की फसल के लिए एक ज़बरदस्त रसायन मिश्रण जो अन्तरप्रवाही एंड Contact प्रक्रिया पर आधारित है। तो किसान वीरों, इस वीडियो में इसी के बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे कि syngenta की alika insecticide में Technical क्या है और ये कैसे काम करता है, इसको गेहूं की फसल के अलावा और कौन-कौन सी फसलों में डाल सकते हैं, इसकी मात्रा क्या प्रति एकड़ और इसकी कीमत क्या रहेगी प्रति एकड़। तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में। और उससे पहले जो किसान वीर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे गेहूं की फसल में syngenta alika क्या काम करता है। तो किसान वीरों, syngenta का alika ये एक Systemic एंड Contact insecticide है, मतलब अन्तरप्रवाही एवं Contact कीटनाशक है। और इसमें Technical है thiamethoxam 12.6% plus lambda cyhalothrin 9.5% Z C, Z C Zeon concentrate मतलब suspension concentrate plus capsule suspension, इन दोनों के फॉर्मुलेशन से मिला के बनाए। इसका मतलब ये है कि जब हम स्प्रे करते हैं तो ये छोटे-छोटे जियोन कैप्सूल के रूप में गिरता है और पूरा पौधों में फैल जाता है। और जो इसमें thiamethoxam 12.6% है, ये एक Systemic insecticide है, मतलब जब हम स्प्रे करने के बाद दवा तने से, पत्तियों से, जड़ों से और किसी भी फल या फूल से पूरे पौधों में फैल जाती है। और जब कीट उस पौधे को खाते हैं तो कीट लकवाग्रस्त होकर मर जाते हैं। और जो lambda-cyhalothrin 9.5% है, ये Contact insecticide है, मतलब ये सभी प्रकार के कीटों को सीधे संपर्क में आने पर कंट्रोल करता है। और इन दोनों के मिक्सचर से ये लंबे समय तक चलने वाला प्रभावी प्रदान करता है। इसके अलावा चूसने और चबाने वाले कीटों के खिलाफ प्रभावी नियंत्रण के साथ फसल की सही शुरुआत के लिए बेस्ट प्रोडक्ट है। और अब बात करते हैं इसे गेहूं की फसल के अलावा और कौन-कौन सी फसलों में डाल सकते हैं। तो किसान वीरों, इसे आप धान, कपास, मक्का, टमाटर, मिर्च, सोयाबीन और सभी प्रकार की सब्जियों में इसकी स्प्रे कर सकते हैं रस चूसक और चबाने वाले कीटों को कंट्रोल करने के लिए। और alika contact and systemic insecticide होने के कारण ये सभी प्रकार के रस चूसक और चबाने वाले कीटों को बहुत ही बढ़िया तरीके से कंट्रोल करता है, जैसे कि aphids, jassids, thrips, bollworm, stem borer, caterpillars, leaf hopper, leaf eating caterpillar, stem fly, semi looper, fruit borer, white fly आदि कीटों को कंट्रोल करता है। और कहने का मतलब ये है कि आप इसे गेहूं की फसल में किसी भी अवस्था पे इसका स्प्रे कर सकते हैं रस चूसक और सुंडी को कंट्रोल करने के लिए। अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में। तो इसकी मात्रा है 80 एम एल प्रति एकड़ और आप स्प्रे में 150 से 200 लीटर प्रति एकड़ पानी का ही प्रयोग करें।
या फिर एक एम एल alika को दो लीटर पानी के लिए छिड़काव करें। और अब बात करते हैं इसके रिजल्ट टाइम के बारे में। तो किसान वीरों, स्प्रे करने के बाद इसका रिजल्ट 15 से 18 दिन तक रहता है, डिपेंड करता है कि मौसम कैसा है। और अब बात करते हैं इसकी कीमत के बारे में। और उसके एक लीटर पैक की कीमत है लगभग तीन हज़ार रुपये। और alika दुनिया के विभिन्न देशों में 100 से अधिक फसलों पर प्रयोग किया जाने वाला जाना माना एवं विश्वसनीय कीटनाशक है। इसके अलावा इसमें ZC फॉर्मुलेशन होने के कारण ये बारिश के आने पर नहीं धुलता। और alika की स्प्रे करने से बेहतर फसल हरियाली, अधिक शाखाओं और फूलों को बढ़ाता है। और किसान वीरों, ये एक छोटा सा वीडियो है Syngenta Company का alika के बारे में कि इसे आप गेहूं की फसल में किसी भी अवस्था पर डाल सकते हैं रस चूसक और सुंडी को कंट्रोल करने के लिए। धन्यवाद।